असलाम लेकुम जी यह वी यह इन्टो आर सगेंड लेक्ट्टर अधिस अवाउट माइक्रोसॉफ वर्ल्ड कंग्रेचुलेशन्स यू वह प्रफेशनल किसम की प्रेजेंटेशन्स बना सकते हूं ठीक है एक चीज आपको समझनी पड़ेगी के लाइफ में न कभी कबार हमारे पास ऐसे स्किल आ जाते हैं जिनको हमें अडवांस लेवल पे खुद बखुद करना होता है अभी पावर पॉइंट के इतने वो अभी हमने नहीं सेखी, ना वो हमारे कोर्स का हिस्सा है, बट, I understand, आप लोगों का जैसा अप्ची चूड है, यू आप लोगों का जैसा अप्ची चूड है, यू आप लोग तो मेग दैक टाइंड अप्रेसेंटेशन एस वेल, आपको कोई ऐसी प्रेसेंटेशन बनाने को कहें, जिसमें वीडियो भी या ओडियो की मैनिपलेशन भी हो, वरना नार्मली सिंपल प्रेसेंटेशन होती हैं, लेकिन हमारा फर्स था, इसको अच्छे से सीखना हमने सीख लिया, नाओ, हेडिंग तोवर्ड माइकरसोफ वर्ड, यह आपके जो सलेबस है, जो वो है, आपकी बॉड़ी है, एक एची सी होती है, आपकी वो होती है, यूँएचेस, यूँएचेस की सलेबस की गार्ड लैंस के मताबिक, तीन सॉफ़वेर्स हैं, माइकरसोफ आफिस के स्युक्ति हैं, इसमें से पहले, आपने सीख लिया है, Microsoft PowerPoint, अब दूसरा, Microsoft World, ठीक है, यह चींदा बहुत जाएदा असान, नए तरीके से स्टार्ट करेंगे and you know कि मैं प्रोजेक्ट बेस लेजनिंग पर बिलीव रखता हूं मैं बिल्कुल सिंपल आपको यह नहीं कहूंगा कि यह डॉकुमेंट बनाने के काम आता है इसेटर एसेटर एसेटर ठीक है तो चलते हैं जी Microsoft Word की तरफ यह क्या चीज है हमा आप इसको आइकन से उपन कर लो याप अपने डेस्टॉप से जाकर यहां पे MS Word लिखें याद रखें प्लीज इसको MS Word कहना है इस वर्ल्ड नहीं कहना यह दुनिया नहीं है यह वर्ड ठीक है लवज वला वर्ड अब जब इसको उपन करते हो तो आपके सामने ना एक ऐसी स्क्रीन आ जाती है ठीक है पहले इस स्क्रीन को अची तरह समझना आपने यह स्क्रीन बेसिकली आपको यह इसकाबिल बनाती है कि जनाब आप क्या करना चाहते हैं Microsoft Word में ठीक है यहां पे काफी दादा यहां पे left panel में देखेंगे तो यह फिलाल हम लोगो home में हैं अगर आप देखेंगे इंटरफेस चेंज हो गया है अगर आपने कोई recently save किया हुआ document open करना है तो आप open पे जाते हूं ठीक है ना तो आप देखेंगे open पे जब मैं आया हूं तो यह मेरे पास recently open documents की list आ रही है पहले क्या होता था पुराने Microsoft Word के versions में मतलब जो 2016 से previous 2013 है ना उनकी जो memory है वो थोड़ी सी low होती है वो इतने जादा पुराने documents save नहीं कर पाती ठीक है ना बट यह वली जो हमारे पास 2019 का जो version है वर्ड का यह इसकी आप देख रहे हो memory काफी जादा है यह काफी जादा पु documents को आपके सामने पेश करते हैं ठीक है ना तकरीबन एक महीना पहले तक के documents जो मैंने open किये थे वो इसके पास अभी भी इसकी memory में पढ़े हैं ओके तो यह तहा है open के tab की बात फिर new पे जब आप जाते हो तो आपके सामने और भी options आते हैं यह भी discuss करते हैं यहाँ पे account जो दिल किया कभी बहुत जादा free हुए आप तो कर देना इसको जो भी है यह ठीक है options में जाके यह बहुत जादा advanced चीज है फिलहाल हमें इसकी जरुरत बिल्कुल नहीं है ठीक है लेकिन हम इसकी बात इंशालला आगे जाके करेंगे ओके वापस जाने के लिए यहाँ पे आप यहां जरा template में जाते हो एक तो यह ब्लैंक डॉक्यमेंट है जिस तरह ब्लैंक प्रेजेंटेशन होती है जिसे तरह एक ब्लैंक डॉक्यमेंट भी होता है आज हमने इसी पर काम करना है बट फर्स लेट में डूड्यूस के Microsoft Word की range किया है किस किस किसम के software's produce कर सकता है Microsoft Word तो देखो यहां पर आपके पास यहां एक checklist है यह एक brochure है यहां एक sign up के लिए list है एक color black color block resume है अच्छा यह ना resume है इसको resume नहीं पढ़ना यह resume है resume यह resume क्यों नहीं पढ़ना इसका फरका आपने समझना है Microsoft Word में जब हम कोई इस तरह का document open करते है ना जिसके आगे यह resume में लिखा हो तो उसका एक मकसद होता है वो मकसद यह है कि नॉर्मली ना आपने देखा होगा जब आप कभी कहीं पर job लेने जाते हो तो आप वहां जागे उनको यह नहीं कहते है यार मुझे job पर आक लो ठीक है आप वो company आपको कहती है अपनी CV drop कर जाओ और जब हमें जरूरत होगी हम आपको call कर लेंगे ठीक है ना तो वो जो CV होती है ना CV का alternative name होता है resume ओके कभी आप किसी अखबार में या किसी website के ad में देखो लिखाना दर आता है drop your resume तो resume होता है ठीक है resume भी develop करने हैं तो आपके पास कौन सा software होता है Microsoft Word ही होता है okay तो उसके भी built in templates इसके अंदर मौझूद है ठीक है ना ना सिर्व resume में बलके बहुत जादा templates हैं इसके अंदर जिनकों पर आप काम कर सकते हो ठीक है यह देख रहे हो आप अगर आपका एक restaurant है उसका भी brochure आपने बनाना है और आपकी graphic designing अच्छी नहीं है that's fine आप यह brochure इ और जो उसका वो एक बड़ा ही awesome किसम का design है वो आपके सामने open होने के लिए ready हो जाता है ठीक है चूंकि यह basically internet पर पढ़ा हुआ है यह internet से download हो रहा है इसकी जो dimensions है वो बहुत बहुत ही awesome है और इसके जो size है वो बड़ा काम है तो यह built in templates पर काम करना तब अच्छा होता है ज मेरे सामने open हो गया है अगर मैं एक graphic अच्छा graphic designer नहीं हूँ तो फिर मुझे किसी graphic designer को hire करके उसको pay करना पड़ता कि मेरे लिए brochure का design बना के दो okay अब हमें क्योंकि Microsoft Word का पता चल गया है और हमें यह भी पता चल गया है इसमें काफी जादा brochures की list already पढ़ी है templates की सुरत में तो हम इनी को use करेंगा अब आपने अपना restaurant का brochure develop करना है आप अपनी मर्जी से यहां पर अपने अपने रेस्टरॉन का नाम लिख लो यहां पर उस अपनी details लिखो यहां पर अपनी जो एक tagline है यह code है वो लगा लो okay यहां पर भी अपना कोई website का address लिख लो उसने already आपको template में जो जो चीज़े होती है वो theme है ठीक है ना आप यह images को ना यहां पर change नहीं कर सकते यह ठीक है कुछ images changeable होंगी कुछ नहीं होंगी तो यह theme की यह आपने template use किया ना तो template की जो हैं कुछ limitations होती है कि आप इस template में maximum यह customization कर सकते हो यह नहीं कर सकते है ठीक है तो यह depend करता आप कौन सा template और उसकी कौन सी customizer जो उसका developer है उसने आपको कहां तक limitations दी हुई है कहां तक नहीं दी हुई ओके तो यहां पर बात कर रहे हैं हम एक ब्रोशर की इस तरह बहुत जादा templates हैं जिन पर आप काम कर सकते हो और ब्रोशर के लिए नहीं है different domains में आप काम कर सकते हैं वो domains मैं एक दवा दिखा दूँ फिर हम लोग अपना actual काम करने चलते हैं जो हमने सीखना आज ठीक है वो domains बहुत ज्यादा है यह more templates पर मैं click करता हूँ तो आप देख सकते हो कि यह holiday है ठीक है resume और cover letters है यह हम लोग हमारा एक चोटी से assignment भी होगी कि आप अपना resume में submit कर वाओगे जब मैं यह पूरी तरह सिखा दूँगा educational letters, flyers, cards, business का कोई letter है तो यह सब कुछ हम लोग produce कर सकते हैं by using Microsoft Word ठीक है नब तो अब दरह काम करके सब्सक्राइब करते हैं कि Microsoft Word एक्च्वल में एक्च्वल में हमारे पास कहां पर काम आते हैं कि को कि तो हमने अपने Microsoft Word को basically कहां यूज़ करना है हमने Microsoft Word को यूज़ करना है अपनी assignments बनाने के लिए future में जब आप लोग research paper लिखोगे या कोई assignment बनाओगे तो you need a paper and a pen अब याद रखो paper और pen का जमाना जो है वो खतम होता जा रहा है लोग electronic typing को ज़्यादा प्रफर करते हैं क्यों क्यों कि एक तो आपकी ink और कागल बच्चते हैं दूसरी बात ये कि आपका बहुत ज़्यादा वक्त बच्चता है प्लस ये कि अगर आपने उस सीज की multiple copies generate करनी है तो आपको photocopier के पास जाना पड़ता है यहाँ पर यादा Microsoft Word में लिखा हुआ जो data है उसको आप 3-4 clicks में चाहे वो 5000 words हों वो 3-4 clicks में सारे के सारे copy हो सकते हैं ठीक है उसके लाव भी इसके कुछ wonders होते हैं जो हम explore करते हैं ओके तो जब आपने new document बनाना है आपके सामने यहाँ पर आपने blank document पे click करते हैं ठीक है जब आप इस पर click करोगे तो यह Microsoft Word का जो एक interface है यह open हो जाएगा इसकी जो सबसे उपर वली बार है इसको हम कहते है टाइटल बार इस टाइटल बार पे ना अगर जब जब तक आपने इसका नाम नहीं रखा हुआ तो टाइटल बार के यहाँ पे जहाँ पर करसर आप देख रहे हैं इस पर focus रखना करसर पे यहाँ पर document 6 लिखा है जब हम इसका कोई particular नाम सेव कर देंगे पर यह document उस नाम से सेव हो जाएगा यह भी कुछ buttons हैं जो आप वक्त के साथ सीखोगे यह buttons you know इनका क्या काम होता है यह मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है हाँ यह इस से आपके टैब चुप गए है यह दुबाओगे तो इससे वापस आ जाती है यह कोई रॉकेट साइंस नहीं है यह खुद से करके देखते तो भी आपको समझ आ जा जाती है उसके बाद आती है जी यहाँ पर इसको हम कहते है menu bar यादा करने मुली पाता है एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस menu items from file to help यहाँ पर मुझूद होते हैं 10 menu items उसके बाद जो सबसे ज़ादा अच्छी चीज मुझे लगती है Microsoft 2016 से 2019 तक के versions में वो यह है इनकी search bar लेट सबोज मुझे कोई अब देखें, यहाँ पे 10 मेरे पास मुझूद है menu items इन में से यह design में जाकर यह वाटर मार्क की एक option होती है अगर मुझे नहीं याद रहता के वाटर मार्क की option कहां पे है मैं भूल जाता हूँ बजाए इसके, के मैं सारे जाके फोला भाली करूँ और फिर उसको ढूंडू मैं simply यहाँ पे लिख देता हूँ वाटर मार्क और वो जो option है वो मेरे सामने appear हो जाती है तो यह एक बड़ी fantastic option है जो Microsoft Office के packages में मौझूद है मतलब Excel आप यूज़ कर रहे हो या you are using Excel और XS या PowerPoint या Microsoft Word उन सब में यह search bar अब मौझूद होती है तो by default हम लोग इस home के tab में काम कर रहे होती है इस home के menu item में मौझूद होती है इस menu item के नीचे जाएंगे तो यह आपके सामने होता है ribbon यहाँ पे कितनी ही जादे ऐसी options हैं जो Microsoft PowerPoint में भी मौझूद थी ठीक है जैसे यह वाला section font का section मौझूद था वहाँ पे paragraph का मौझूद था यह styles का मौझूद नहीं था और यह editing का भी मौझूद नहीं था ठीक है तो चुँके यह software उससे अलग इस तरह है कि इसकी nature है basically document production की यहाँ देखने बली बात है PowerPoint की nature है presentations production की इसकी nature है document production की document की तरह की हो सकते है देखो अब इस तरह नहीं होता कि अगर आप दे को application देनी है किसी top management को या higher authority को तो आपको ज़रूरत पड़ती है एक अच्छे interface की एक खूबसूरत application की ताकि जब वो शख्स application को grab करे अपने हाथ में पकड़े तो उसको बेटर फीलो ना कि उसको आता लगए गंदी सी writing में application लिखी भी है जिसकी indentation proper नहीं है तो अच्छा नहीं लगता तो उस case में हमारे पास इस तरह के software होते हैं जो हमें in software की nature होती है document production की ठीक है न application लिखनी है किसी को letter लिखना है कोई journal तयार करना है कोई magazine का page तयार करना है आपने अपने college के notice board पर लगे हुए notices देखे होंगे वो कहां से produce होते हैं basically microsoft word से produce होते हैं ठीक है ना अब उसके नीशे चलते हैं तो आपके सामने एक white color का panel आता है ठीक है इस panel को basically हम कहते हैं document window यह वो window है जहां पे आप लिखना start करते हो इस document window में एक cursor blink कर रहा है ओके आप देख सकते हो यहां पे एक scroll bar है इस scroll bar से आप इस page को नीचे या उपर scroll कर सकते हो ठीक है ना उसके बाद आपके पाद यह जो पटी है यह वली bar इसको आप कहते हो status bar क्योंकि इस पे आपका इस पूरे document का status आ रहा होता है चौनके अभी हमारे पास पहले page के अलावा कोई दूसरा page नहीं है तो यह bottom left पे नजर आ रहा है कि जनाब अभी आपके पास अभी पहले page पे आप काम कर रहा है अभी तक मैंने कोई word नहीं लिखा इसलिए सामने कुछ लिखा नदर नहीं आ रहा है मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ तो आप देखें उसने कहा कि तुमने अभी तक एक word लिखा enter दबा के एक और लिखोंगा तो उसने मुझे बता दिया कि तुमने अब दो words लिख रही है यहाँ पे ठीक है किस language में आप by default काम करें United States में अगर आप किसी दूसरी language को prefer करना चाहते हो तो उसमें भी करेंगे ठीक है इससे होगा ये कि जब आप grammar और spelling की mistake करोगे तो इस language के मताबिक आपकी spelling और grammatical mistakes को पकड़ा जाएगा उसको identify किया जाएगा और अगर आप अपनी उस language के mistakes को ठीक भी करते हो तो इस language के rules के मताबिक होगा ये English United States की open की विया है हम लोगों को बच्पन में जो schools या colleges में पढ़ाई जाती है वो basically British English पढ़ाई जाती है ठीक है spelling mistakes को catch करेगा ठीक है ना इसके बाद आप यहाँ पर आओ तो यहाँ पर यह कुछ view है यह view हम आगे जाके देखेंगे ठीक है यह यह भी एक view है इस पर आप click कर दो के तो देखना क्या होगा ठीक है यह basically views होते हैं इनको हम आगे जाके discuss करेंगे यहाँ पर आपको एक zoom in और zoom out की option मिलती है ठीक है कभी कबार ऐसा होता है हम लोगों की window बड़ी छोटी होती है तो हम उसको अगर zoom in करोगे तो आपको window zoom होई नदर आगी जैसे मैंने zoom किया तो आप देख रहे हो मेरे पास एक horizontal scroll बार भी open होगी है क्योंकि मेरे document window अब मजीद right side पर भी मुझूद है इसको मैं जो इसका default size होता है normal size वो 100 होता है तो आप जहां पर comfortable हो वहां पर कहां करना शुरू कर सकते हो अब ना यहां पर कुछ लिख के देखते हैं और इसकी properties लिखेंगे उसकी manipulation देखेंगे और कुछ short keys हैं जो मैं आपको send करूंगा वो आपको याद करनी होंगी प्लस उन्हीं short keys में से test होगा आपका test का format भी मैं आपको पहली बता दूँगा ताकि आप लोग अच्छे से prepare हो ठीक है ना और जो आपके questions आते हैं Microsoft Word से वो mostly इसी के बन के आते हैं कि आपने short keys याद की हूँ ठीक है जो इंतहाई मुश्किल वली short keys होती है वो नहीं आती ठीक है लेकिन कुछ बहुत जादा easy short keys होती है वो भी नहीं आती जो moderate level की short keys होती है वो आती है लेकिन हमने इंशाला सारी की सारी cover करनी है ठीक है ना बहुत जादा नहीं और जिर बहुत easy होती है ओके यहाँ पे अपना मैंने कुछ text लिख है let's suppose हमना एक notification आज का हमारा जो छोटा सा project है वो यह है कि हम लोग notification जारी करना चाहरे है AMDC में कोई एक announcement है वो एक announcement आप तक पहुचानी है या आपने किसी तक पहुचानी है आपको task मिला है कि notification बनाओ और आपने notification बनाना है ठीक है तो हम देखते हैं how we can generate notification एक good looking notification कैसा होता है ठीक है तो हम लोग देखते हैं आपने सबसे पहले साइस से बात है आपके नाम आएगा आपके college का सबसे उपर notification है notification कौन जारी कर रहा है तो वो AMDC वाले जारी कर रहे हैं ठीक है आप पूरा नाम भी लिख सकते हैं आपकी मर्जी है आप जैसे मर्जी लिखें ठीक है ठीक है अब आप देख रहे हैं यहां पर मेरे पास एक red color की लाइना आगई है मैं इस phone का size increase कर दूँ इस सारे को मैं select करता हूँ control plus A से control A दबाया तो यह सारा का सारा खुद बखुद सेलेक्ट हो गया मैंने phone का size increase कर रहा है मेरे पास तो तीन options हैं यहां पर जाके phone का size increase कर लूँगा ठीक है यहां तो मैं यहां पर जाके इसको increase करूँगा ठीक है अब यह वो चुके एक ही word select हुआ है तो एक ही का size बढ़ा हो रहा है आप इस सारे को select करो और फिर phone का size increase कर लो यह भी option होती है जो सबसे जादे efficient तो हो गया है लेकिन मैं चाहता हूँ यह heading 1 है ठीक है तो आपने कहा करना आपने देखर हो style है style में यहां आपके पार heading 1 की option है heading 1 जब मैंने इस पर apply की न तो यह automatically एक well settled heading की तरह लग रहा है मुझे जो कि पहले नहीं लग रहा था आपकी मरजी आप heading 2 भी रख सकते हो उसके लावा काफी ज़्यादा style होते है आप उसको भी apply करके देख सकते हो ठीक है लेकिन heading 1 क्यों रखते है इस बात की समझ आपको आगे जाके बेतर रहेगी अब मैं चाहता हूँ यह ना मिर्चुके heading है यह center में आजाओ तो center के लिए आपके पास जूनो paragraph के section में यह center alignment की option होती है या इसकी short की आप देख रहो control plus E है मैंने वो दबाई यह बिल्कुल center में आ गई अब मैं यह red line खत्म करने के लिए red line काफी दादा irritate कर रही है क्योंके basically आपको बता रही है कि यहां पर आपने spelling की mistake की हुई है आप यहां पर आते हो right click करते हो एक तो options आ रही है ठीक है या तो यहां से ठीक कर लो दूसरा तरीका होता है आप F7 की short की दबाएं याद रखने वली बात है F7 ठीक है मैंने F7 दबाई तो यहां पर मैंने पास spelling character open हो गया यह मुझे बता रहा है जनाव तुमने यह तो नहीं लिखना था medical यहां यह medial तो नहीं लिखना था मैं अगर इसको select करके change करूँगा तो यहां पर medial हो जगा लेकिन फिलार मुझे medical ही चाहिए medical पर click किया और change किया तो अब वहां पर medical हो गया ठीक है अब उसने मेरी grammar की भी एक mistake capture किया याद का तुमने ए बड़ा लिख दिया यह एक helping verb है तो तुम यहां पर इसको capitalize नहीं करो grammar के rules कहते हैं इसको तुम चोटा करो तो मैं चाहूं तो मैं इसको and को बड़ा भी लिखा रहने दे सकता हूं capital भी तो यहां फिर आप इसको change भी कर सकते हैं मैं इसको फिलाल change करते हूं ठीक है अब उसने मुझे notification जारी कि जनाब अब तुमारा सारा काम खुबसूरत है अच्छा है आगे तुम चल सकते हैं अब notification बना है मैं यहां पर आगे enter दबाता हूं तो आप देख रहो cursor by default लेफ्ट पे चला गया है ठीक है याद अखने वली बात है अब एक नया paragraph शुरू हो गया Microsoft Word में normally आप paragraph English में paragraph किसको कहते हो जहां पर आपकी 3-4 lines खतम हो रही हों उनको आप एक paragraph कहते हो पर याद अखने वले बात है Microsoft Word में paragraph का मतलब होता है जहां आपने enter दबा दिया वहां पर आपका एक paragraph खतम हो गया चाहे आपने एक word या एक letter लिखके भी आपने enter दबा दिया है तो वहां पर आपका एक paragraph खतम हो जाता है ठीक है यह Microsoft Word की terminology में हम लोग इसको कहते है paragraph ठीक है यहां पर अपने new paragraph स्टार्ट हो रहा है तो let's vote we are going to arrange a badge party next week ठीक है you all are welcome to join us your presence will be appreciated and your presence will be appreciated यह एक कुछ lines लिखके न अच्छी सी वह आप print करवाना चाहते हो notice board पर यहां पर मैं enter दबा देता हूं यहां पर हम इसका size थोड़ा सा मजीद increase कर लेते हैं ठीक है और इसको print करवाना है हमने लेकिन आप देखे हो यह बहुत ज़्यादा simple लग रहा है सारा कुछ बहुत ज़्यादा simple है आप क्या करो आप इसके गिर्दन border लगा सकते हो कैसे आप यहां पर आके आप इसको कर दें जी outside border ठीक है अब यह कुछ बेतर लाग रहे ठीक है और इसकी इसको justify कर सकते हो ताकि यह मजीद अच्छा लगे इसके color बगारा भी change कर सकते हो वह अभी मैं वहां पर नहीं जाए को कि आज introductory lecture है and you know के physical classes अभी नहीं हो रही है आप लोग बहुत ज़्यादा interest से तो नहीं बढ़ रहे होगे I am sure but मेरी कोशी है कि जितना मैं कम सिखा हूँ और जितना ज़्यादा बेतर सिखा सकूँ आप उतना सिख लो ठीक है क्योंकि जब इंशाला माई physical classes start होगी फिर हम लोग ज़्यादा speed से बढ़ेंगे और ज़्यादा मेंनत करेंगे इंशाला okay but I understand यह भी knowledge से कम classes नहीं है इनमें भी full of knowledge content provide किया जा रहा है आपको यहां तक एक notice त्यार कर लिया आप और भी कुछ कर सकते हैं no doubt अपना नाम लिखके के यहां पर sign कर देंजी तो यह हुआ है okay अब इसको print करने से पहले याद रखें यह ethics होते हैं कि print करने से पहले हमेशा उसका print preview लेना चाहिए है okay वो कहां से आएगा देखो यहां मैं कहां पर गया हूं basically यह print होने के बाद कैसा लगेगा वो देखने के लिए हम print preview देखते हैं वो देखने के लिए आप जाते हो file में और print की option में जाते हो print पे जाते हो तो अब आपको कहता है जनाब तुम्हारा document ऐसा लगना है इतना हिसा तुम्हारा खाली रहना है तो फिर आपने अगर कोई further changes करनी है तो कर सकते हो कितनी copies प्रिंट करनी है वो आप यहां से प्रिंट यहां पर उसको command देखे अगर तो आपने printer attach किया हुए इस प्रिंट पे क्लिक करोगे तो printer से इसकी उतनी copies generate हो जाएगी ओके यहां तक अगर कोई बात समझ नहीं आई तो very bad क्योंके इस सारी चीसे बहुत जादा असान थी कोई बहुत जादा rocket science नहीं थी प्लीज यहां तक कोई बात अगर आपने पूछ नहीं है तो पूछ इसको अपने laptop में install कर लीजिए ओके थोड़ इसी तंग करो parents को please कि आपके पास अपना एक laptop होना चाहिए है अब आपको आके जरूरत पढ़ रही है इन चीजों की और यह आपके अपनी होनी चाहिए ठीक है ना थोड़ा सा खुद भी कमाओ किसे ना किसी तरीके से कहीं पर पढ़ा लो किसी को ट्यूशन पढ़ा दो पैसे जमा करके तो अपने लिए laptop खरीद दो ओके ताकि आप महरूम नहीं रहों देखें कितने इस्टोर्स ऐसे हैं जिनके अंदर बहुत जाधा potential था बाट अपने resources ना होने के बावजूद वह अच्छी presentations नहीं बना के बेज सके तो लो मैं समझता हूँ आपका attitude अच्छा है तो you can make good presentations and you can excel in your career आप दूसरे subject में बहुत अच्छे होगे लेकिन देखो resources की वज़ा से पीछे रह जाना is unfortunate नहीं है वो misfortunate है मैं समझता हूँ तो आपने unfortunate तरीके से अपने career को किसी वज़ा से पीछे होने देना ना misfortunate होने दे मैंने आप से पहले भी discuss किया था class में के जनाब जो आपके exams है आपका educational career है वो आपके लिए जंग है और उस जंग में आपके हत्यार या आपके tools है आपके pen आपकी books आपके laptop stick है तो अपने इन हत्यारों को अच्छा रखो ताकि आप इस जंग को अच्छे से चीच सको okay ना क the end पर आपका कच्रा निकला हो ना आपका और जो आप भार हो माले खनीमत किसी और को मिलता हो लास में जो आपका laptop करीदा वो किसी और को मिलता है one last thing जो हमने देखनी है वो यह है कि यह चोटा सा और project है वो आपने देखना है अभी थोड़ी देर पहले ना मेरे दोस्तने डिस्क्रिप्शन क्या होती है मेटा डिस्क्रिप्शन ये ठीक है अब जो website जब आप यहां पर कुछ कोई चीज सर्च करते हो तो यह जो searchable word या phrase आपने लिखा ना इसको हम कहते है keyword okay keywords की game यह होती है कि जो keyword आपने यहां पर लिखा है और जिस जिस website ने जैसे यह mu creatives है यह eco dmc.com है और यह intrasics.com है emis.com इन सब websites ने अपनी in description में यह words यूज किये होते हैं जो हमने यहां पर लिखा ठीक है तो यह strategy होती है Google पर number one आने के लिए यह number one यहां पर तो यह एक add आ रहा है इन लोगों ने Google को पैसे दी है है Google हमारा नम जब कोई यह search करें न कोई भी शक्स तो गूगल तुने सबसे पहले हमाहा में दिखाने है ठीक है ना Google यहां पिसे earn करता है दूसरी बात यह कि जब अगर किसी ने पैसे नहीं दिये हुए और organically उसकी website सबसे उपर आ रही है तो यह है क्यूंकि इसने भी यह words marketing digital अपने यहां पर use किये हुए है अपनी description में यह description होनी चाहिए जी 160 characters की तो मुझे task यह मिला कि यह keywords दिये मेरे दोस्तने मुझे ठीक है और उसने मुझे का कि उसकी एक website है उसके लिए उसको मैं description लिख दूँ 160 characters की यह keywords कहीं न कहीं पर adjust करने थे ठीक है मैं description लिखी और क्या वो description 160 characters की है यह नहीं है यह देखने के लिए मैं क्या करना मुझे क्या करना पड़ता था मैं इसको select किया इस text को ठीक है और यहां पर मैं गया तो उसने मुझे बताया है यहां पे न यह page number 1 पर मुझूद है यह information जो selected है इसमें total 23 words है characters total 138 है 138 बट यह जो spaces हैं इनको भी count किया हुआ है और 160 characters तक आपका यह चली गई है description ठीक है लाइंच कितरी बार नहीं है तीन बार नहीं है तो यह 160 characters तक नजर आती है Google के यहां पे search engine में इसलिए 160 characters लिमिटर होती है तो यह मैंने आपको एक चोटे सी application दिखाई है कि यह word count कहां कहां पे use हो सकता है ओके यहां तक कोई सवाल नहीं होगा तो test के लिए अपने आपको prepare कर लीजिए MC को जो short keys की list है वो मैं आपको send कर दूँगा वो आपने याद करनी है उसके MC को किस तरह बन के आ सकते हैं वो भी मैं आपको बता दूँगा ठीक है तो यहां तक कोई दुख गम परेशानी तुफान आदी है तो बिता पोच रहते हैं अके अलाँ आपिस